Hi friend, welcome to Megha moli kitchen. आज हम बनाएँगे नारियल के लड्डू, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, स्वाद से भरे होंगे, मुँह में घुलने वाले लड्डू बनके तैयार होंगे, सॉफ्ट लड्डू बनके तैयार होंगे। चलिए दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए फटाफट देख लेते हैं हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी लड्डू बनाने के लिए। चलिए सबसे पहले मैंने एक नॉन स्टिक पैन लिया है, इसमें दो कप नारियल का बुरादा डाल दिया है। इसे लो फ्लेम पे हम थोड़ा इसे फ्राई करेंगे। हमें इसे कलर इसका चेंज नहीं करना है, जलाना बिल्कुल नहीं है। 1 cup मैंने इसमें चीनी डाल दी है, इसे भी चीनी को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। अब 1 cup मैंने इसमें दूध डाला है, ये देखिए देखिए दूध डाल के इसे अच्छे से हम पका लेंगे। चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। देखिए हमें इसे अच्छे से पकाना है। आधा चम्मच हम इसमें घी डाल देंगे, आधा या एक चम्मच आप इसमें घी डाल दीजिए, जितना आपको पसंद हो। चलिए इसे चलाते रहेंगे, बिल्कुल स्लो फ्लेम पे हमें इसे पकाना है। धीरे धीरे ये पकेगा तो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। ये देखिए इसे चलाते रहेंगे ताकि ये तले पे ना लगे। किनारों से इसे हटाते रहेंगे, इस तरह से हम इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे। चलिए ये पक के तैयार है। देखिए इसका डो जैसा बनने लगा है, ये बिल्कुल पक के रेडी है। चलिए गैस का फ्लेम बंद कर लेते हैं। चलिए गैस से मैंने इसे नीचे उतार दिया है। ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। इसमें 1 cup मैंने Milk powder डाला है। Milk powder से काफ़ी अच्छा टेस्ट इसका आता है, बिल्कुल मार्केट स्टाइल वाला टेस्ट इसका आता है। ये देखिए इस तरह से हम इसे अच्छे से मिला देंगे, लेकिन नारियल का बुरादा बिल्कुल ठंडा होना चाहिए, गरम में आप इसे ना डालें, नहीं तो Milk powder मेल्ट हो जाएगा। एक चुटकी इसमें येलो कलर मैंने इसमें डाल दिया है।
फ़ूड कलर है ये येलो। देखिए इस तरह से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चलिए अब इसे ठंडे, ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अगर आपको जल्दी है तो आप इसे थोड़ी देर फ्रिज में सेट करने के लिए रख दीजिए, 10 से 15 मिनट के लिए। चलिए बिल्कुल ठंडा हो चुका है। ये देखिए इस तरह से हम इसके लड्डू बांध लेंगे छोटे-छोटे। एक कटोरी में मैंने यहाँ पे नारियल का बुरादा लिया है। ये देखिए इस तरह से नारियल के बुरादे में हम इसे रोल कर लेंगे। ये देखिए सारे लड्डू इसी तरह से हम बना के तैयार कर लेंगे। आप लड्डू का साइज अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आप फटाफट अपने हिसाब से लड्डू बांध लीजिए। ये देखिए फिर नारियल के बुरादे में इस तरह से हम रोल कर लेंगे। देखिए सारे लड्डू बन के तैयार हो चुके हैं। अब हम इन पे लगाएंगे पेपर कप। चलिए सब पे इसी तरह से पेपर कप लगा लेते हैं। देखिए इस तरह से लड्डू बन के तैयार हैं और इतना सॉफ्ट लड्डू ये बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल मार्केट स्टाइल वाला और बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट इसका आएगा क्योंकि हमने इसमें Milk powder डाला है। काफ़ी अच्छा टेस्ट नारियल के लड्डू का इससे आता है। देखिए सारे लड्डू बन के तैयार हैं। देखिए बिल्कुल सॉफ्ट लड्डू बन के तैयार हुए हैं, बिल्कुल मार्केट स्टाइल वाले लड्डू बन के तैयार हुए हैं। मैं आपको इसे नज़दीक से दिखा लेती हूँ। आप लड्डुओं का कलर देख सकते हैं, कलर बहुत ही ज़्यादा प्यारा लड्डू का आया है। बिल्कुल मार्केट स्टाइल वाले लड्डू बन के तैयार हुए हैं क्योंकि मैंने इसमें Milk powder का यूज़ किया है। टेस्ट बिल्कुल मार्केट स्टाइल वाला होगा। आपको ये बता दूं, जब मार्केट वाले लड्डू बनाते हैं तो उसमें Milk powder का यूज़ ज़रूर करते हैं। आप इसमें Milk powder ज़रूर डालें और एक बार आप अपने घर में नारियल के लड्डू ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपका लड्डू कैसा बना। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को पूरा देखें, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ share ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। बाय बाय दोस्तों, thank you.